Friends, this is Sumitra here and welcome to TET Manthan. जैसा कि हमने evs की ncert जो डिस्कस की थी लास्ट वीडियो में, हमने फोर्थ क्लास की ncert के जो सारे नोट्स हैं वो हमने कवर कर लिए हैं और आज से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं ENVIRONMENTAL STUDIES class 5th के जो नोट्स हैं मैंने बनाए हैं जो आप लोगों के लिए, तो वो आज से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। और जैसे कि लास्ट 6 वीडियोज़ में हमने उसको कंप्लीट कर लिया फोर्थ क्लास की ncert को, मैं कोशिश करूँगी कि class 5th की ncert को भी हम लोग 4-5 वीडियोज़ में इसको कंप्लीट कर लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स, आज class 5th हम आज स्टार्ट करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं class 5th का ये फर्स्ट चैप्टर है जो कि आपका सुपर सेंसेस के नाम से है, सुपर सेंसेस, ठीक है। और हिंदी में अगर आप इसका नाम देखेंगे तो होगा कैसे ढूंढा चींटी ने, कैसे ढूंढा दोस्त को, क्या चींटी ने कैसे पहचाना दोस्त को, शायद कुछ इस तरीके से नाम है इसका हिंदी में, ठीक है। वी हैव 5 सेंसेस। हमारे क्या होते हैं, 5 सेंसेस होते हैं। We can see, touch, smell and hear. हम क्या करते हैं, टच कर सी कर सकते हैं, मतलब देख सकते हैं, सुन सक, टच कर सकते हैं, स्मेल कर सकते हैं और सुन सकते हैं। Animals also use their senses to learn about the world. Animals जो होते हैं वो भी अपने सेंसेस को यूज़ करते हैं क्या, वर्ल्ड के बारे में जानने के लिए, यानी कि संसार के बारे में जानने के लिए एनिमल्स भी क्या करते हैं, अपने सेंसेस को यूज़ करते हैं। डिफरेंट एनिमल्स के जो है, किसी का अगर सूंघने की शक्ति अच्छी होती है, किसी की देखने की शक्ति बहुत अच्छी होती है एनिमल्स में। तो यहाँ हम एंट्स के बारे में बात करेंगे जो कि चैप्टर में आपका दिया गया है, ठीक है। एंट्स में क्या है आपका कि many years ago a scientist found, many years ago a scientist found that as the ants move, they leave a smell on the ground. The other ants follow the smell to find the way. बहुत सालों पहले एक वैज्ञानिक ने ये पाया कि जो चींटियाँ होती हैं, जब वो आपकी चलती हैं, ज़मीन पर चलती हैं, तो वो एक स्मेल छोड़ती हैं और उसी से क्या होता है, जो बाकी एंट्स होती हैं वो स्मेल को ढूंढते हुए उनको फॉलो कर लेती हैं और उसी रास्ते से चलने लगती है, उस रास्ते को मतलब वो ढूंढ लेती हैं। तो आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि जब चींटियाँ जो है वो चलती हैं तो वो इस तरीके से चलती हैं, एक के पीछे एक, आप देखोगे कि पूरा लाइन लगी होती है इस तरीके से। तो वो क्यों चलती है? क्योंकि उसके आगे वाली जो चींटी होती है, ये वाली जो चींटी है वो इसके लिए स्मेल छोड़ते हुए चलती है कि भाई हम लोग इस रास्ते से चल रहे हैं, और ये सारी जो है एक दूसरे को फॉलो करते हुए एक ही रास्ते पे चली जाती है, ठीक है। अगर आप इनके बीच में कुछ यहाँ पर कोई भी आप हर्डल रख देते हो, कुछ भी एक पेंसिल भी रख देते हो, तो क्या होगा, इनका जो ये लिंक होता है आपस में टूट जाता है और इनकी जो लाइन होगी ये ब्रेक हो जाएगी। तो ये यहाँ पे रहा आपका एंट्स के सुपर सेंसेस के बारे में बात की गई है यहाँ पर। उसके बाद इस चैप्टर में दिया गया है सिल्क वॉर्म के बारे में। अब सिल्क वॉर्म क्या है यहाँ पर, देखिए सिल्क वॉर्म के बारे में क्या कहा गया है, I am, I am a silk worm, मैं एक क्या हूँ, रेशम का कीड़ा हूँ। ठीक है, ये कहती है कि मैं एक रेशम का कीड़ा हूँ। I can find my female worm from many kilometres away by her smell. तो सिल्क वॉर्म का, रेशम के कीड़े का क्या कहना है कि जो रेशम का कीड़ा होता है वो अपनी फीमेल वॉर्म को, यानी कि जो उसकी मादा, अ, वॉर्म होती है उसको क्या कहती है, वो बहुत, अ, किलोमीटर से दूर से वो उसको क्या है, अ, पहचान लेती है। किस चीज़ से, उसकी स्मेल से पहचान लेती है। ठीक है, उसकी गंध से जो है उसको ढूंढ लेती है। रेशम का कीड़ा जो होता है वो अपनी फीमेल वॉर्म को उसकी गंध से बहुत दूर से, यानी कई किलोमीटर्स दूर से वो जो है उसको ढूंढ लेता है। ठीक है, तो ये यहाँ पर सिल्क वॉर्म के सेंसेस के बारे में बात की गई है। नेक्स्ट देखते हैं हम डॉग्स के बारे में। डॉग्स के बारे में क्या कहा गया है चैप्टर में। डॉग्स के अंदर भी कुछ जो इनके सेंसेस हैं वो किस तरीके से काम करते हैं। Dogs mark out their own area on the road. ये जो डॉग्स होते हैं क्या करते हैं, ये अपना एरिया मार्क कर देते हैं, अपना जो इनका क्षेत्र होता है उसको क्या कर देते हैं, ये मार्क कर देते हैं। किस तरीके से करते हैं देखिए, they can make out it another dog has come into their area by the smell of its urine और पॉटी। अब आपने देखा होगा कुत्ते जो होते हैं इस तरीके से कुछ सूंघते हुए आपको पाए जाएँगे कहीं पर भी। वो क्या सूंघते हैं, वो एक्चुअल में क्या सूंघते हैं कि वो, अ, दूसरे डॉग की यूरिन और पॉटी से पहचान लेते हैं कि कोई दूसरे एरिया का कुत्ता अगर उनकी गली में आया है तो वो उसको किस चीज़ से पहचानते हैं, उसका यूरिन के स्मेल से पहचान लेते हैं। मतलब, अ, बोलते हैं ना जैसे कुत्तों का इलाका होता है, तो उसी टाइप से वो अपने अपने इलाकों को मतलब बांट करके रखते हैं अपनी जगह को कि भाई ये मेरा एरिया है, तो वो उस एरिया को उस स्मेल से पहचानता है। अगर कोई और डॉग उस एरिया में आता है और वहाँ पर यूरिन करता है तो वो पहचान जाते हैं कि ये जो है ये किसी और डॉग का यूरिन है और ये मेरे एरिया का डॉग जो है वो नहीं है। तो देख लो, मतलब गजब सेंसेस होते हैं एनिमल्स के अंदर ना। उसके बाद यहाँ पे बात की गई है मॉस्किटो के बारे में। अब मॉस्किटो क्या है, मॉस्किटो क्या करता है, mosquitoes can find by, by you by the smell of your body. Mosquito आपको कैसे पहचानता है? मच्छर देखे होंगे, चाहे आप मतलब रोशनी में बैठ जाओ चाहे अंधेरे में बैठ जाओ, पीछा तो छोड़ते नहीं कहीं पर भी। तो कैसे पहचानते हैं वो आपको? वो आपकी स्मेल से आपको पहचानते हैं। तो आप सोच लो कहाँ तक भागोगे। <laughs> तो आपकी क्या है, स्मेल से पहचानते हैं, आपकी बॉडी की जो गंध होती है ना उससे वो आपको पहचानते हैं। They also find you by the smell of the sole of your feet and the heat of your body. वो और मेनली वो किस चीज़ से पहचानते हैं, जो आपका पैर का जो तलवा होता है ना, जो आपका पैर का सोल होता है और जो आपकी बॉडी की जो हीट होती है उससे वो आपको पहचान लेते हैं कि आप कहाँ पर बैठे हो। ठीक है, तो मॉस्किटो के सेंसेस जो है वो इस तरीके से काम करते हैं, मतलब उसको स्मेल से पहचानता है और आपकी बॉडी की हीट से आपको पहचान लेता है। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं मॉस्किटोज़ के बाद बारी आती है बर्ड्स की। अब बर्ड्स के बारे में क्या चीज़ है, काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं इस चैप्टर में, मतलब अलग-अलग एनिमल्स के सेंसेस के बारे में।
Most of the birds have their eyes on the either side of the head. जो पक्षियों की आँखें होती है ना, मोस्ट ऑफ द बर्ड्स की आँखें जो होती हैं वो उनके सिर के दोनों तरफ होती है, मतलब उनके हेड के दोनों तरफ होती है, ठीक है। Their eyes can focus on two different things at a same time. वो क्या करती है पक्षी, एक ही समय पे दो अलग-अलग चीज़ों पे जो है फोकस कर सकते हैं, नज़र डाल सकते हैं। जैसे कि मतलब अगर उनके लेफ्ट में कोई चीज़ है तो भी वो देख सकते हैं लेफ्ट वाली आई से, और राइट में कोई चीज़ है उसको राइट वाली आई से देख सकते हैं। दोनों की जो आईज़ को जो है वो एक टाइम पे दो तरफा वो देख सकते हैं आराम से, ठीक है। When they look straight ahead both their eyes focus on the same object. और जब वो सामने देखते हैं बिल्कुल तो क्या होता है, उनकी दोनों आँखें एक ही जगह पर टिकी होती हैं, एक ही चीज़ पर फोकस कर पाती है। You must have seen bird moving their neck very often. आपने पक्षियों को क्या है बहुत ज़्यादा इस तरीके से गर्दन को हिलाते हुए देखा होगा, वो अपनी गर्दन को हिलाते रहते हैं। डू यू नो वाई, क्यों हिलाते हैं वो अपनी गर्दन को? In most of the birds eyes are fixed and can not move. जो बर्ड्स की जो आईज़ होती हैं, जो उनकी आँखों की पुतलियाँ होती हैं ना, वो फिक्स होती हैं, वो मतलब मूव नहीं कर सकती हमारे आँखों की पुतलियों की तरह, ठीक है। इसलिए अगर उनको कहीं और देखना है तो उनको अपनी गर्दन को ही घुमा करके देखना पड़ता है। So birds have to turn their head to see around. तो उनको क्या करना पड़ता है, उनको अगर अपने आसपास में देखते हैं तो उनको अपने हेड को ही घुमाना पड़ता है अपने आसपास में, ठीक है। Mosquito bird. Some birds like kite, eagle, vulture, ये जो बर्ड्स होते हैं आपके, इनकी क्या होती है, can see four times as far as we can. तो जो आपका जो, अ, चील होता है, आपका बाज होता है और आपका जो गिद्ध होता है, ठीक है, ये तीनों पक्षी ऐसे हैं जो कि क्या है फोर टाइम्स, यानी कि हम जितना देख सकते हैं ना, हमसे ये चार गुना ज़्यादा दूरी पर देख सकते हैं, ठीक है। These birds can see things from a distance of eight kilometres what we can see from distance of two kilometres. मतलब कि जो चीज़ हम क्या है दो किलोमीटर्स से देख सकते हैं वो ये आपके कहाँ से आठ किलोमीटर से भी देख लेंगे, मतलब चार गुना हम लोगों से ये ज़्यादा देख सकते हैं। तो ये इनका जो इनका देखने का जो पावर है वो हम लोगों से चार गुना ज़्यादा होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, animals can not see as many colours as we can. Animals जो है वो बहुत सारे कलर्स को नहीं देख पाते जैसे कि हम लोग देख पाते हैं, ठीक है। बहुत सारे कलर्स को वो नहीं देख पाते। See how things in these pictures will be seen by other some animals, ठीक है। तो ये देखो, जैसे इंसान को अगर ये चीज़ इस कलर में दिखाई देगी तो ये इस पक्षी को ये चीज़ थोड़ी सी अलग कलर में दिखाई देगी, ये इस डॉग को जो है वो इस कलर में दिखाई देगी, और एक और पक्षी उसको ये बिल्कुल ब्लैक एंड वाइट दिखाई देगी। मतलब अलग-अलग पक्षियों को जो है एनिमल, सॉरी, अलग-अलग एनिमल्स को जो है, आप जानवरों को जो है क्या है अलग-अलग तरीके से जो है कलर्स दिखाई देते हैं, ठीक है। तो, तो जैसा कि देख सकते हैं हम लोग कि It is believed that animals that are awake in the day time can see some colours. जो डे टाइम पर जो एनिमल्स जो है वो जागते हैं, जो मतलब दिन में जागते हैं एनिमल्स, वो फिर भी कुछ कलर्स को देख पाते हैं। सम कलर्स यानी कि कुछ कलर्स को देख पाते हैं। Those animals that are awake at night, जो रात को जागते हैं, can see things only in black and white colour. जो रात को जागने वाले एनिमल्स होते हैं ना, वो कलर को क्या है, सिर्फ उन्हें कोई कलर नहीं दिखाई देता, वो सिर्फ इनको ब्लैक एंड वाइट देख सकते हैं चीज़ों को। ठीक है, जो दिन में जागते हैं उनको कुछ कलर्स दिखाई देते हैं, जो रात को जागते हैं उनको जो कलर्स जो है वो ब्लैक एंड वाइट दिखाई देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं इसके अंदर में क्या है आपका। Snakes are deaf, they do not have external ears which you can see, they only feel the vibration on the ground. Snakes की अगर हम बात करें तो क्या होते हैं वो एक तरह से बहरे होते हैं। किस, आ, किस एंगल से हम ये कह सकते हैं, they do not have external ears, उनके जो कान होते हैं वो बाहरी कान उनके नहीं होते हैं जो कि आप देख सको, वो कान उनके पास में नहीं होते हैं। They only feel the vibration on the ground, वो क्या करते हैं, जो धरती पर एक कंपन होता है ना उसको महसूस करते हैं वो, और उसी से उनको सुनाई देता है। ठीक है, some animals start behaving in a different way when an earthquake और storm is about to come. कुछ जानवर होते हैं वो क्या करते हैं, start behaving in a different way, मतलब कि एक अलग तरीके से व्यवहार करने लग जाते हैं जब आपका अर्थक्वेक आना होता है यानी भूकंप आना होता है या फिर तूफान आने वाला होता है, तो वो एक अलग तरीके से बिहेव करने लग जाते हैं। People who live in forest and can observe such behaviour of animals come to know of the danger. जो लोग जंगल में रहते हैं, जो जंगल में रहने वाले लोग होते हैं और जो इन, इन बिहेवियर को ऑब्जर्व कर सकते हैं, इनके, इन जानवरों के इस व्यवहार को जो ऑब्जर्व कर सकते हैं, समझ सकते हैं, उन्हें पता चल जाता है इन एनिमल्स के थ्रू कि कोई खतरा जो है वो आने वाला है, वो उस खतरे को पहचान लेते हैं। ठीक है, देखिए, in December 2004 few tribes that live in the forest of the Andaman Island notice the animal behaving in a different manner. 2004 दिसंबर की बात है ये, अंडमान आइसलैंड में जो लोग रहते थे उन्होंने फ्यू जो ट्राइब्स रहते थे वहाँ पर, कुछ आदिवासी रहते थे, उन्होंने ये, उन्होंने ये महसूस किया, उन्होंने नोटिस किया कि वहाँ के जो एनिमल्स हैं, जो जानवर हैं, वो एक डिफरेंट मैनर में यानी कि, यानी कि कुछ अलग तरीके का अजीब व्यवहार कर रहे हैं। ठीक है, उस जंगल में जो रह रहे थे, दे गेस्ड सम डेंजर, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक गेस किया, उन्होंने एक अंदाज़ा लगाया कि शायद कोई खतरा आने वाला है। So they moved away to a safer part of the island, Iceland. उन्होंने क्या किया, वो आइसलैंड की एक सेफ जगह पर चले गए, एक सुरक्षित स्थान पर चले गए। Soon after the island were hit by the tsunami but these people were saved. तो उन्होंने क्या किया, वो लोग वहाँ से मूव कर गए और कुछ समय बाद क्या हुआ, उस आइसलैंड पर उस पर क्या हुआ, तूफान आया, मतलब सुनामी आया। सुनामी आया, लेकिन वो लोग जो है वो आराम से वहाँ पर बच गए, क्योंकि उन्होंने एनिमल्स के उस बिहेवियर को पहचान लिया कि ये लोग कुछ अलग मैनर में बिहेव कर रहे हैं, और उन्होंने क्या किया, वहाँ से उस खतरे को पहचान करके वो एक सुरक्षित जगह पर चले गए। अब ये देखिए एक और इसमें है जिस जानवर के बारे में बात की गई है वो है स्लॉथ। अब स्लॉथ क्या है? It looks like a bear but is not. ये देखिए ये आपका स्लॉथ है, ये दिखता किसके जैसा है? भालू के जैसा है, लेकिन ये भालू नहीं है। It is sloth. It spends almost seventeen hours a day sleeping while hanging upside down on a tree branch. ये क्या करता है, अपने सत्रह घंटे जो है वो सोने में गुजारता है महाराज जी जो है ये। और कैसे सोते हैं? Hanging upside down a tree. अपना जो है क्या करते हैं, ऐसे सिर के बल लटक करके अपने एक ट्री की जो ब्रांच पर ये सोते हैं, पेड़ पर उल्टे लटक करके सोते हैं, ठीक है। The sloth eats the leaves of the same tree on which it lives. तो क्या करते हैं, जिस पेड़ पर रहते हैं उसी के पत्ते खा करके ये अपना आराम से गुजारा कर लेते हैं। It hardly needs anything else. इनको इससे ज़्यादा और कुछ नहीं चाहिए, मतलब सोना और खाना आराम से। मतलब जैसे अभी ये हमारा लॉकडाउन चल रहा है तो इनका मतलब ऑल टाइम लॉकडाउन <laughs> चलता रहता है। When it was eaten enough leaves from the that tree it move to the nearby tree. जब वो उस पेड़ के ऑलमोस्ट सारे पत्ते जो है वो खा लेता है तो क्या करता है, वो दूसरे ट्री पर चला जाता है, जो पास वाला ट्री होता है उसके नियर बाय आसपास के जो दूसरा पेड़ होता है उस पर चला जाता है। Sloth lives for about forty years and in that time they move around only eight trees. सोचो चालीस साल की इसकी जो ज़िंदगी होती है उसमें ये क्या करता है, सिर्फ आठ पेड़ों पर अपनी पूरी ज़िंदगी ये निकाल देता है, ठीक है। आठ पेड़ों पर पूरा चालीस साल का अपना टाइम ये आराम से निकाल देता है। इतना आलसी किस्म का मतलब <laughs> जानवर है ये। Once a week it comes down from the tree to relieve itself. ये जो है थोड़ा बहुत अपना मास्टर जो फ्रेश वगैरह होने के लिए एक वीक में, पूरे एक हफ्ता में एक बार जो है ये ट्री से नीचे उतरते हैं। इससे आपका पहले सीटेट से क्वेश्चन आया हुआ है, कुछ तीन चार चीज़ें आपको स्लॉथ के बारे में दे दी जाएंगी और पूछा जाएगा कि मतलब इसमें से कौन सा सही है, या एक्सेप्शनल पूछ लिया जाएगा कौन सा स्लॉथ के बारे में नहीं है, तो आपको उसको फाइंड कर। ये एक चीज़ और है इसमें, एनिमल्स का जो स्लीपिंग टाइम है वो इसमें दिया हुआ है चैप्टर में, वो देख लेते हैं। Lizards go for hibernation during winter season. जो आपने देखी होंगी लिजर्ड्स होती हैं, जो छिपकलियाँ होती हैं, वो क्या होती हैं आपकी विंटर सीज़न के लिए, यानी पूरे सर्दी के मौसम में जो एक तरह से आपको गायब हो जाती है, बहुत जो है कम देखने के लिए मिलती है। तो वो उनका क्या होता है, एक तरह से वो पूरा जो है अपना लंबे आराम के लिए रहती हैं विंटर सीजन में, ठीक है। काउ जो होती है आपकी अराउंड फोर आवर्स होती है चौबीस घंटे में ये। जिराफ जो होता है आपका वो अराउंड टू आवर्स होता है। पाइथन जो होता है उसका स्लीपिंग टाइम एटीन आवर्स होता है, यानी अट्ठारह घंटे होता है। कैट का आपका बारह घंटे का स्लीपिंग टाइम रहता है। तो ये अलग अलग एनिमल्स का स्लीपिंग टाइम आप थोड़ा सा ध्यान रखें। देख लेते हैं कुछ टाइगर के बारे में, सम फैक्ट्स अबाउट टाइगर। क्या होता है, अ टाइगर कैन सी, ये देख सकते हैं आप टाइगर, थोड़ा देख के ज़्यादा याद रहता है, तो ये पिक्चर है टाइगर की। A tiger can see six times better at night than most of us. Tiger जो होता है वो क्या होता है आपका, अंधेरे में भी यानी नाइट में भी क्या है ये सिक्स टाइम बेटर हम लोगों से क्या है छः गुना बेहतर ये देख पाता है अंधेरे में भी। तो ये देखिए कितना मतलब एक सुपर सेंसेस ही है एक तरीके से कि जो बाघ होता है वो छः टाइम्स यानी कि छः गुना बेहतर देख पाता है हम लोगों से अंधेरे में भी, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते और ये a tiger's whiskers are very sensitive and can sense the movement और vibration in air. They help the tiger move in the dark and find its prey. जो ये टाइगर की ये जो मूछें होती हैं आप देख सकते हैं, ये वाली जो इसकी मूछें होती हैं ये क्या होती हैं, वेरी सेंसिटिव। विस्कर्स जो होती है, विस्कर्स यानी मूछें, वेरी सेंसिटिव यानी बहुत सेंसिटिव होती है। ये क्या कर सकती हैं आपकी हवा में हिलते हुए कंपन को भी जो है ये महसूस कर सकती है। Vibration, movement of vibration in air यानी हवा में जो एक कंपन होता है ना उसको भी ये भांप लेती है और उसे अपने शिकार की स्थिति का जो है पता लग जाता है टाइगर को। They help the tiger move in the dark and find its prey. क्या है, अंधेरे में भी उसको शिकार ढूंढने में ये है टाइगर को जो है मदद करती है और वो अपने शिकार को ढूंढ लेता है, ठीक है। A tiger's sense is sense of hearing is so sharp. Tiger का जो हियर करने का यानी जो सुनने का सेंस होता है इसका वो बहुत ज़्यादा शार्प होता है that it can make out the difference between the rustling of leaves and the sound of the and the sound of an animal moving on the grass. ये क्या है, इस चीज़ में फ़र्क कर लेता है कि रसलिंग ऑफ लीव्स यानी कि पत्तों की सरसराहट की आवाज़ में और the sound of the animal moving on the grass, एक पत्तों की सरसराहट की आवाज़ है या फिर किसी एनिमल के आ, मतलब उसकी वो जो आप बोलते हैं ना जैसे पत्तों पर एक आवाज़ होती है, अगर कोई आ, एक जानवर आता है या फिर पत्ते हवा से हिल रहे हैं, ये उन दोनों चीज़ों में जो है बहुत इजीली फ़र्क देख सकता है। इतना ज़्यादा सुपर सेंसेस है इसका, हियरिंग का जो इसका सेंसेस है वो इतना ज़्यादा शार्प है। The ears of the tiger can move in different directions and this helps to catch the sound from all around. इसके जो टाइगर्स के जो आपके ईयर्स होते हैं ना, इसके जो दोनों कान होते हैं वो बाहर की आवाज़ को इकट्ठा करने के लिए अलग अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा जो है घूम सकते हैं। ठीक है, अलग अलग दिशाओं में साउंड को कैच करने के लिए अलग अलग दिशाओं में ये क्या है, घूम सकते हैं। देखिए, tiger make different sounds for different purpose. ठीक है, टाइगर जो होता है, जो बाघ जो होता है, वो अलग अलग तरीके की आवाज़ें निकालता है अलग अलग कारण के लिए। ठीक है, like when it is angry, जब वो गुस्से वाला होता है, जब वो गुस्से में दहाड़ता है तो उसकी अलग आवाज़ होती है। और टू कॉल आउट और टाइग्रेस, और जब वो एक अपनी शेरनी को बुलाता है तो उसकी अलग आवाज़ होती है। इट कैन ऑल्सो रॉर और स्नॉर्ल, क्या होता है, वो दहाड़ता है, बहुत ज़ोर से जो है दहाड़ सकता है या फिर वो अलग आवाज़ में बात कर सकता है। Its roar can be heard up to three kilometres away. जो इसकी जो दहाड़ने की आवाज़ होती है, जो घुर्राने की आवाज़ होती है, वो आप तीन किलोमीटर दूर तक भी आपको सुनाई देती है। ठीक है, Each tiger has its own area which may cover several kilometres. ठीक है, जो आपका टाइगर होता है उसका खुद का एरिया होता है और वो बहुत किलोमीटर्स तक फैला हो सकता है। ठीक है, tigers mark their area with their urine. जैसे आपने हमने डॉग के केस में सुना था कि जो डॉग्स होते हैं वो अपने एरिया किससे मार्क करता है, यूरिन से मार्क करता है। तो उसी तरीके से टाइगर भी जो अपना एरिया मार्क करता है वो किससे करता है, यूरिन से मार्क करता है। A tiger can at once come to know if there is another tiger tiger in its area by the smell of the urine. Tiger जो है वो किस चीज़ से, वो भी आसानी से पता लगा लेता है अगर कोई और टाइगर उसके एरिया में अगर आता है। A tiger will avoid going into another tiger's area. तो अब ये टाइगर के ऊपर है कि वो क्या करता है आपका, वो उसको मतलब उस एरिया में जाना अवॉइड करे या फिर उस एरिया में जाना चाहता है, वो उस टाइगर के ऊपर होता है, लेकिन उसको पता चल जाता है कि ये जो है किसी और बाघ का एरिया है। ठीक है, एनिमल्स आर इन डेंजर. अब जो कुछ जो आपके एनिमल्स हैं, कुछ जानवर हैं, वो ख़तरे में है, किस किस वजह से हैं, कैसे हैं, देखते हैं। The tiger is one of the most alert animals and yet today tiger are in danger. अब जैसे कि हमने अभी भी टाइगर के बारे में पढ़ा तो सबसे ज़्यादा जो है सतर्क जानवर है ये, लेकिन उसके बावजूद भी जो टाइगर है वो खतरे में है। तो आप सोच सकते हैं कि ये किसकी वजह से खतरे में है, इंसानों की वजह से। तो इतना सतर्क जानवर होने के बावजूद भी इंसानों की वजह से जो है ये खतरे में है। ठीक है, elephants are killed for their tusks. जो हाथी होते हैं वो आपके किसके लिए, उनके टस्क्स के लिए, यानी कि हाथी दांत के लिए उनको मार दिया जाता है। ठीक है, rhinoceros for its horn, rhinoceros को क्या है, उसके हॉर्न के लिए मारा जाता है। ठीक है, tigers, crocodile and snake for their skin. इनको इनको क्या खतरा होता है, टाइगर्स को, क्रोकोडाइल को, स्नेक्स को, इनकी स्किन के लिए इनको मारा जाता है, इनका शिकार किया जाता है। Musk deer are killed just to make Musk scent from its musk. जो मस्क डियर होते हैं आपके, वो, वो क्या करते हैं, इनके मस्क के लिए, सेंट के लिए यूज़ होता है, इनका जो मस्क होता है उसके लिए इनको मारा जाता है, ठीक है। ये जानवर खतरे में है तो हमारी गवर्नमेंट इसके लिए क्या करती है, इफेक्ट बाय द गवर्नमेंट, ठीक है। The number of tigers and many other animals in our country is reducing. बहुत सारे जो है टाइगर्स यानी बाघ जो हैं और, और भी अदर एनिमल्स जो है हमारी कंट्री में क्या है, रिड्यूस होते जा रहे हैं, बिल्कुल घटते जा रहे हैं, ठीक है। There is a danger that some of them will soon disappears. उनके लिए इतना खतरा है कि कुछ जो है इसमें से बिल्कुल आपके क्या है, डिसअपियर हो चुके हैं, ख़त्म हो चुके हैं, मतलब लुप्त हो चुके हैं, ठीक है। To protect the animals our government has made some forest as protected areas, ठीक है। इनको बचाने के लिए हमारी जो गवर्नमेंट है उसने कुछ प्रोटेक्टेड एरियाज़ बनाए हैं, कुछ जंगल, अ, जो प्रोटेक्शन के अंडर रखे गए हैं। Some of them are Jim Corbett National Park in Uttarakhand. तो उनमें से एक कौन सा है आपका, उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है। ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क आपका कहाँ पर है, उत्तराखंड में है। घना in Bharatpur district of Rajasthan, एक और जगह है जो क्या है, घना, वो कहाँ पर आपकी भरतपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान, राजस्थान की भरतपुर डिस्ट्रिक्ट में है। In these areas nobody can hunt animals to और डिस्ट्रॉय द जंगल। इन एरियाज़ में क्या है, गवर्नमेंट का प्रोटेक्शन यहाँ पर है और इन एरियाज़ में क्या है, कोई भी इंसान जो है जानवरों को हंट नहीं कर सकता, कोई शिकार नहीं कर सकता और जंगलों को जो है ख़राब नहीं कर सकता है। तो ये आज के चैप्टर में आपका, अ, एनिमल्स के सुपर सेंसेस के बारे में बेसिकली था। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का इसका फर्स्ट लेक्चर evs की class 5th का ncert का। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग, अ, 3 और 4 चैप्टर्स को कवर करेंगे जो कि आपका पार्ट नंबर 7 रहेगा। तो अपने फ्रेंड्स के साथ में इसको शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हम लोग बेहतरी के साथ में आगे बढ़ सकें, ठीक है। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपने अभी तक तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी हिट करें ताकि जब मैं रोज़ वीडियो अपलोड करती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। So thank you, thanks for watching and keep learning, keep supporting.